विज्ञान से जुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चैनल की सदस्यता लेना ना भूलें और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
नमस्कार, Vigyan Ki Baat कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं मानवर्धन कंठ और आज हम बात करेंगे पैलिएटिव केयर यानी प्रशामक देखभाल की। और आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सर गंगाराम अस्पताल नई दिल्ली के पेन एंड पैलिएटिव केयर फिजिशियन एवं सीनियर कंसल्टेंट एनेस्थेसियोलॉजिस्ट प्रोफेसर Dr. Naresh Dua. Sir, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
सर, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि ये पैलिएटिव केयर यानी प्रशामक देखभाल क्या अवधारणा है, कैसे ये एग्जिस्टेंस में आया?
प्रशामक देखभाल means palliative care, it's derived from, ये ग्रीक वर्ड पैलियम से ड्राइव है।
जी।
इसमें पैलियम मीन्स कि आपको क्लॉक, आपको हाइड करना बाकी चीज़ों को जो कि ट्रीटेबल नहीं है, जिसके आप ट्रीटमेंट नहीं कर सकते, और बाकी चीज़ों के लिए आप गुणवत्ता जीवन की बढ़ाएं।
हम्म। हम्म।
जैसे कोई पेशेंट कैंसर आ, से पीड़ित है और लाइलाज स्टेज में है, जहाँ पे बाकी बीमारियाँ का ट्रीटमेंट चल रहा है, उसके बाद उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव नहीं हो पा रही, तो वहाँ पर पैलिएटिव केयर या प्रशामक देखभाल से हम उसकी बाकी चीज़ों का समाधान करते हैं ताकि उसकी जीवन स्तर ऊपर बढ़ सके।
हम्म। जी। जी। हम्म। जैसे कौन-कौन सी बीमारियों में ऐसी स्थिति आ जाती है कि लाइलाज हो जाती है वो?
ऑलमोस्ट या वी हम we can say this thing maximum जो भी कैंसर है एक हाई हायर मोस्ट ग्रेड में जब जाता है, जब बीमारी आगे बढ़ती है, जीवन के अंत स्तर पे ले जाती है, जब आ, सारा ट्रीटमेंट फेल हो जाता है, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी, तो ऑलमोस्ट सारे कैंसर और बाकी बिना कैंसर की बीमारियां जैसे कि एड्स हो गया, मल्टीपल माइलोमा हो गया, लंग फेलियर हो गया, किसी वजह से भी फेफड़ों का काम ना करना, हार्ट के बार बार अटैक आना, उसकी वजह से बार बार पेशेंट का बार बार आईसीयू में एडमिट होना, जो भी बीमारी है।
जी। हम्म, हम्म। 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 जी। जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। तो टर्मिनली जब इल हो जाता है, पता चलता है कि अब तीन महीने, छः महीने या ऐसा ही कुछ उनकी ज़िंदगी है, तब ये पैलिएटिव केयर का रोल शुरू होता है। ऐसा है डॉक्टर साहब?
हिंदुस्तान में प्रशामक देखभाल अभी कंसेप्ट क्लियर नहीं है और हम कोशिश कर रहे हैं सब लोगों तक पहुंचने की।
हम्म, हम्म। हम्म।
किसी इंसान को ये डायबिटीज़ है और ऑप्टिमाइज़ है तो प्रशामक देखभाल की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
जब वो किडनी फेलियर में जाने लग जाता है आफ्टर 25 साल ऑफ बीमारी के, प्रशामक विभाग को तभी बीच में आ जाना चाहिए, ताकि एकदम आप आखिरी स्टेज पे एंटर करते हैं तो आपकी रिकॉग्निशन नहीं हो पाती पेशेंट के साथ में।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो जितना जल्दी आप एंटर करेंगे उसकी लाइफ में, आप उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ उतनी अच्छी बेहतर कर सकते हैं आखिर के टाइम तक।
जी।
तो कंसेप्ट ये है कि आखिर के टाइम में प्रशामक देखभाल ही मेन चीज़ रह जाती है और जो मेन ट्रीटमेंट होता है वो ख़त्म हो जाता है, और शुरू में मेन ट्रीटमेंट जहाँ चलता है प्रशामक देखभाल एक सपोर्टिव रोल प्ले करती है।
हम्म। हम्म। जी, मतलब जो मरीज़ है उसको ज़्यादा दर्द ना हो और पीसफुल डाइंग जिसको कहते हैं, बहुत आराम से अंत।
प्रशामक देखभाल में बेसिकली जीवन स्तर को हर तरीके से बढ़ाया जाता है। जो पेशेंट के मेन परेशानियां होती हैं, जो कॉमन सिम्टम्स देखे गए हैं, भूख ना लगना, दर्द दर्द सबसे ज़्यादा परेशान करता है, कब्जी की शिकायत, सांस लेने में दिक्कत और बेसिकली सांस उखड़ना और बाकी छोटी छोटी परेशानियां, मन का चित्त का न लगना, डिप्रेशन होना, आत्महत्या का विचार आना, सुसाइड होना करने के विचार करें, इन सब चीज़ों को देख के हम जीवन स्तर को हर तरीके से बढ़ाते हैं और पेशेंट बिल्कुल दर्द रहित रहे, आखिरी समय तक भूख अच्छी लगती रहे पेशेंट को, और छोटे छोटे सिम्टम्स ना हो जैसे कब्जी की शिकायत, चित्त का ना लगना, मन में परेशानी।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो इसमें पेशेंट की फैमिली को भी उतना ही सपोर्ट किया जाता है, उसके परिवार को भी उतना ही सपोर्ट किया जाता है, तीन तरीके से, आध्यात्मिक रूप से, स्पिरिचुअल रूप से एंड साइकोसोशल रूप से।
हम्म। जी। हम्म। जी।
पेशेंट के ऊपर लगातार फाइनेंस लगाए जाना लगाए जाना, पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ को ध्यान ना रखना।
हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान में यूजली आमतौर पे हम क्या देखते हैं कि जीवन को संख्या के हिसाब से ज़्यादा मानते हैं और गुणात्मक रूप से ज़्यादा मानते हैं, और हम लोग गुणवत्ता जीवन की कम मानते हैं।
जी। जी जी जी। गुणात्मक रूप से नहीं। जी।
इसे मतलब we can say this thing quantitative ज़्यादा है क्वालिटी से।
जी। क्वालिटी। हम्म।
तो हमें मरीज के बारे में भी सोचना चाहिए, अपना मोह त्याग के हमें देखना चाहिए कि यदि पेशेंट का जीवन बहुत निम्न स्तर पे लग रहा है, पेशेंट दिन भर परेशान है दर्द से, तो हमें उस आयु को ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करना चाहिए, बढ़ाना नहीं चाहिए, रादर देन उसको क्वालिटी ऑफ लाइफ देनी चाहिए।
हम्म। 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 जी जी। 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 सर, पैलिएटिव केयर यूनिट में किन किन लोगों द्वारा देखभाल की जाती है? क्या कौन कौन लोग, डॉक्टर होते हैं, नर्स होते हैं, साइकोलॉजिस्ट होते हैं, कौन कौन लोग होते हैं?
प्रशामक देखभाल एक एक ऐसा तरीका जिसे आप सीख के कोई भी कर सकता है।
हम्म।
इसमें आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है and usually doctors, nurses, physiotherapist, counsellors and Any volunteers, community participation is very much important.
अच्छा। हम्म। hmm hmm. ji. hmm. Ji.
South India में मैक्सिमम पैलिएटिव केयर जो पढ़े लिखे लोग हैं वो वॉलंटियर रूप से लेके, सीख के, ट्रेनिंग लेके कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो इसमें एक कोई ऐसा नहीं है कि हम किसी एक व्यक्ति विशेष को लगाएं।
हम्म।
आप हमेशा डॉक्टर से जुड़े रहते हैं, उनके सलाह मशवरा से, दिशा निर्देश से काम करते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
और हम पैलिएटिव केयर कई मॉडल में थे। एक तो हॉस्पिटल में पेशेंट को देखकर, एक पेशेंट आता है हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है, और तीसरा इसे कहते हैं हॉस्पाइस प्रोजेक्ट।
हम्म। हम्म। हम्म।
हॉस्पाइस प्रोजेक्ट में क्या होता है कि कुछ हमने एक डेजिग्नेटेड प्लेस बना रखी है, जैसे दिल्ली में है शांति अवेदना आश्रम, और कुछ जैसे कि वहाँ पर हम जो डाइंग पेशेंट्स हैं, जो टर्मिनल सिक पेशेंट, वहाँ पे एडमिट कर लेते हैं उनको और वहाँ पे रखते हैं टिल द लास्ट ब्रेथ.
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और हर हॉस्पिटल में भी एडमिट रखे जाते हैं पेशेंट।
तो तो ये एक बड़ी बात कही डॉक्टर साहब आपने कि ये जो पैलिएटिव केयर का कंसेप्ट है वो आम लोगों तक फिर जाना चाहिए। उसके लिए कोई ऐसी व्यवस्था है कि कहीं किसी हॉस्पिटल में ट्रेनिंग ले सके? कहाँ से ट्रेनिंग, जैसे अगर मुझे अपने घर में पैलिएटिव केयर यूनिट बनाना है तो हमें इसकी जानकारी कहाँ से मिलेगी, हमें ट्रेनिंग कहाँ से मिलेगी?
घर में पैलिएटिव केयर यूनिट नहीं बना सकते आप, उसके लिए आपको एक सिस्टम चाहिए होता है, एक इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है।
जी।
आप सीख सकते हैं, आप मास लेवल पे काम कर सकते हैं, आप एक बड़े लेवल पे काम करते हैं, लेकिन घर में तो उसी पेशेंट को रखा जा सकता है।
हम्म।
जैसे कि आपका अपना कोई नज़दीकी संबंधी हो, उसके लिए आप सीख के उसको हेल्प कर सकते हैं।
जी। जो परिजन हो। हम्म। जी। नहीं, जैसे कम्युनिटी लेवल पर किया जा सकता है सर?
पैलिएटिव केयर को सीखने कम्युनिटी लेवल पे किया जा सकता है। आप बड़े बड़े हॉस्पिटल सब जगह पैलिएटिव केयर है, वहाँ से सीख सकते हैं।
जी।
और ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं और आपने M B B S M D के दौरान सीखते हैं और इन सब चीज़ों में सीखते हैं।
जी। जी। तो क्या एक स्ट्रीम भी आप देख रहे हैं आगे आने वाले टाइम में कि पैलिएटिव केयर का एक स्ट्रीम डेवलप होने वाला है जहाँ पे लोगों को रोज़गार भी मिल सकता है, ऐसा कुछ आप देख रहे हैं आगे?
पैलिएटिव केयर तो ऑलरेडी पहले से ही रोज़गार दे रहा है, लेकिन ये एक समाज सेवा का काम ज़्यादा है।
जी। जी।
इसमें हम पेशेंट को सहायता प्रदान करने की कोशिश करते हैं, इसमें हम पेशेंट से कोई चार्ज नहीं करते और पेशेंट की सेवा करते हैं।
हम्म। जी।
ये एक आ, सामाजिक और मानवता का काम है।
हम्म। मानवता का। जी। जी जी।
इसमें आ, ये सब चीज़ें बाकी बोनस हैं जो आप प्रोफेशन वाइज लेना चाहते हैं।
हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जैसे आपको जो भी दर्शक सुन रहे हैं वो जानना चाहेंगे कि कहाँ कहाँ उपलब्ध है पैलिएटिव केयर की सुविधा अपने देश में?
पैलिएटिव केयर दिल्ली के अंदर सर गंगाराम हॉस्पिटल से लेके All India Institute of Medical Science Rajiv Gandhi cancer hospital और जितने भी बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं सब में ही उपलब्ध है।
हम्म। अच्छा।
और किसी भी डॉक्टर को आप पैलिएटिव केयर के लिए प्रार्थना कर सकते हैं और वो आपके लिए सारी चीज़ सुविधाएं अरेंज कर सकता है।
जी। अ, अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद जल्द लौटेंगे। हमारा चर्चा का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, बने रहिएगा हमारे साथ।
विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के प्रति लोगों की रुचि जगाने के उद्देश्य से साल 2019 में India Science चैनल की शुरुआत की गई। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा शुरू किया गया इंटरनेट आधारित ये विज्ञान वेब चैनल विभाग के स्वायत्त संस्थान विज्ञान प्रसार द्वारा संचालित किया जा रहा है। इस चैनल पर विज्ञान पर आधारित डॉक्यूमेंट्रीज, ताज़ा विषयों पर स्टूडियो चर्चा, साक्षात्कार और हर आयु वर्ग को आकर्षित करने वाली विज्ञान लघु फिल्में और साप्ताहिक कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। सोशल मीडिया और इंटरनेट की पहुंच आज हर जगह हर व्यक्ति तक है। ऐसे में देश में वैज्ञानिक चेतना के प्रसार के लिए ये माध्यम सबसे उपयुक्त कहा जा सकता है।
नमस्कार, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारी चर्चा जारी है पैलिएटिव केयर यानी प्रशामक देखभाल पर। डॉक्टर Naresh, किसी डॉक्टर को कब पता चलता है कि अब पेशेंट को प्रशामक देखभाल की ज़रूरत है?
बेसिकली जितनी भी क्रॉनिक डिसीजेज़ हैं जो लंबे टाइम तक कैरी करती हैं, चाहे वो डायबिटीज़ क्यों ना हो, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी क्यों ना हो, और कैंसर और एचआईवी, ये सब चीज़ें दो तरीके से, एक तो कैंसर हो गया अपने आप में, एक नॉन कैंसर जो बिना कैंसर की बीमारियां हैं।
हम्म हम्म जी। हम्म
इसमें डॉक्टर को शुरू में ही इन्वॉल्व कर लेना चाहिए पैलिएटिव केयर फिजिशियन को, जो कि प्रशामक देखभाल है, ताकि उसका ना एक पेशेंट से नाता बन जाता है।
हम्म हम्म
और आखिर के टाइम में जब आप पेशेंट को एकदम से रेफ़र करते हो, जब लास्ट स्टेज होती है या डाइंग टाइम होता है, तो पेशेंट फील करता है कि आपने मेरे को डंप कर दिया पैलिएटिव केयर में, तो उस उससे एक आत्मिकता नहीं बन पाती उस डॉक्टर से।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
तो हमारा मानना ये रहता है कि हम शुरू में ही जो डॉक्टर्स रहते हैं हमें ऐसा रेफरेंस देते हैं, हमें हम उनको पैलिएटिव केयर काउंसलिंग करते हैं शुरू में, तो शुरू से ही आत्मिक रूप से उनसे जुड़ जाते हैं।
हम्म जी जी। हम्म हम्म
और शुरू में एक्टिव ट्रीटमेंट ज़्यादा चलता है और बाद के टाइम पर पैलिएटिव केयर ज़्यादा चलती है और उनका ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाता है, क्योंकि तब बीमारी लाइलाज स्टेट पे पहुंच जाती है।
हम्म
जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं, मधुमेह रोग 25 साल के बाद औसतन जब डायलिसिस या किडनी फेलियर में पेशेंट आता है, तो एक टाइम के बाद डायलिसिस होते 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 पेशेंट को आईसीयू या बाकी रिक्वायरमेंट होती है, तो उस टाइम पे पैलिएटिव केयर का रोल बढ़ जाता है।
हम्म जी। हम्म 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 जी, उसी समय डिसीजन लेना चाहिए ताकि जब बहुत समय आगे बढ़ गया और पेशेंट को ये ना लगे कि जैसे आपने कहा कि डंप करना, आ, उनको डंप किया जा रहा है।
हाँ, मरीज की एक अपना जो रेपो है वो डॉक्टर के साथ पैलिएटिव केयर फिजिशियन के साथ शुरू से ही अच्छा जुड़ाव बन जाता है, तो वो उन चीज़ों को महसूस करता है कि मेरे को ये भी शुरू से इलाज कर रहे हैं मेरा और मेरे साथ जुड़े हुए हैं और आत्मिक रूप से, मानसिक रूप से और मेरे परिवार को सबसे ज़्यादा सहायता दे रहे हैं, क्योंकि प्रा, प्राथमिक देखभाल पैलिएटिव केयर का मेन कंपोनेंट ही यही है कि you have to support the patient.
हम्म जी। जी। हम्म। हम्म। और पेशेंट की फैमिली को भी।
फैमिली को भी उतना ही सपोर्ट करते हैं।
हम्म। जी जी।
पेशेंट और उसकी फैमिली को एक यूनिट माना जाता है।
हम्म।
तो आध्यात्मिक रूप से और साइकोसोशल रूप से आप हमेशा उनको मनोबल रूप से उनका मनोबल बढ़ा रहे होते हो और उनकी हर टाइम काउंसलिंग कर रहे होते हो और एक वित्तीय सलाह भी हमेशा दे रहे होते हो ताकि पेशेंट के जाने के बाद जो पेशेंट कैंसर से पीड़ित है या नॉन कैंसर से लंबे समय से पीड़ित चल रहा है, ताकि परिवार वित्तीय संकट में ना चला जाए और आगे की जीविका बड़ी मुश्किल ना हो जाए सबके लिए।
जी। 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 हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। डॉक्टर साहब, ऐसे पेशेंट जो कि काफ़ी तकलीफ़ में होते हैं, तो वो जब पैलिएटिव केयर में आपके पास आते हैं, उनको क्या प्रोवाइड किया जाता है? क्या उनके उनके दर्द निवारण के क्या उपाय होते हैं?
बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा। सबसे ज़्यादा जो सिम्टम आते हैं पेशेंट को पैलिएटिव केयर वाले, आ, उनको पेन सबसे ज़्यादा होता है, दर्द, दूसरा सांस उखड़ना, सांस में फूलना मुश्किल, कब्जी की शिकायत और मन का चित्त का ना डिप्रेशन होना और चित्त का ना लगना, ये सारे सिम्टम सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं आ, जो कैंसर और नॉन कैंसर पेशेंट जो कि प्रशामक देखभाल के लिए आते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
तो जो प्राइमरी डॉक्टर उनको ट्रीट कर रहा है उसके अलावा उसके पास इतना समय नहीं होता कि वो इन सब चीज़ की देखभाल कर सके।
हम्म
वो अपना अपनी डिसीज़ से ज़्यादा कंसर्न होता है।
हम्म।
तो ये एक्स्ट्रा लेयर ऑफ कंफर्ट है, हम कह सकते हैं एक अलग से परत है जो आराम की पेशेंट के लिए, जो उसकी छोटी छोटी समस्याओं को सुने, समझे और उनका निदान करे और पेशेंट और उसके परिवार को समय दे के उनको आगे बेहतरी की तरफ ले जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे ही गुणवत्ता की लाइफ लाइफ बेसिकली ज़िंदगी की गुणवत्ता बढ़ती है पेशेंट की।
और जैसे मान लीजिए दर्द से छुटकारा पाने के लिए कुछ ऐसा ऐसी दवा?
दर्द के लिए हमारे पास कई सारे साधन हैं। पेशेंट को टैबलेट, गोली, इंजेक्शंस और पैचेस आते हैं जो कि स्किन पे लगा सकते हैं, लॉलीपॉप्स आती हैं वो दे सकते हैं, और हमारे पास ऑटोमेटेड इलेक्ट्रॉनिक पंप्स हैं जो हम पेशेंट को इंट्रावीनस लगा सकते हैं ताकि पेशेंट कंफर्टेबल रहे।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा आ, कुछ एक ऐसे हमारे पास ब्लॉक्स होते हैं जो पेशेंट को ऑपरेशन थिएटर में बुला के, जिसमें कि रेडियो फ्रिक्वेंसी कहते हैं या एल्कोहल होता है, उसको दे के वहाँ न्यूरोलिसिस कहा जाता है, और पेशेंट को उसमें औसतन रूप से बहुत कम दवाइयों की रिक्वायरमेंट रहती है जब तक उनकी लाइफ होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो हम सब करते हैं। ये सुपर स्पेशल सेंटर्स पे हुआ करता है।
डॉक्टर साहब, एक दिल्ली का ही कोई सेंटर था जहाँ मुझे जाने का अवसर मिला पैलिएटिव केयर यूनिट में, और देखा कि बहुत छोटे बच्चे हैं जो रिफ्यूज़ करते हैं कि मुझे इंजेक्शन भी मत दो, ऐसा मैंने देखा था। तो ऐसे लोग जो कि पैलिएटिव केयर यूनिट में आ गए हैं और वो नहीं चाहते कि उनको इंजेक्शन भी लगवाया जाए, उसका क्या तरीका होता है? क्या उनके भी कुछ अधिकार होते हैं?
आइडियल कंसेप्ट तो यही होता है कि डाइंग विद डिग्निटी कंसेप्ट में आप ये इंजेक्शन भी ना लगाएं।
जी।
पेशेंट को आ, बाकी जो भी तरीका है, चाहे मुंह से आप दवाई दें, लॉलीपॉप दे सकते हैं या आप स्किन पे पैच चिपका सकते हैं।
हम्म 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 अच्छा।
और पेशेंट को उस तरीके से और जो हमारे पास साधन उपलब्ध हैं उससे हम उनका ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
हम्म। तो कुल मिलाकर के उनको जो भी पेशेंट आपके पास होते हैं उनसे एक भावनात्मक रूप से लगाव भी बढ़ाना पड़ता होगा।
भावनात्मक रूप से लगाव तो बहुत ज़्यादा बड़ा होता, लगाना बढ़ाना नहीं पड़ता, वो जो इस प्रोफेशन में अपने आप ही हो जाता है।
जी।
और बच्चों के पैलिएटिव केयर में आपको बताएं, पीडियाट्रिक पैलिएटिव केयर में द बीरीवमेंट फैमिली को हम इतना ज़्यादा तक मानते हैं कि यदि बच्चे की कैंसर से या किसी और वजह से मृत्यु के बाद भी उस परिवार को हर टाइम तक सपोर्ट दी जाती है जब तक कि परिवार मानसिक रूप से सुदृढ़ नहीं हो जाता।
जी। जी। हम्म हम्म
पेरेंट्स को सुसाइड से बचाया जाता है एंड उनको सपोर्ट किया जाता है तब तक कि जब तक कि उनकी काउंसलिंग चलती है, they are able to accept the death of the kid.
हम्म हम्म जी। हम्म अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ एक प्रश्न मेरे मन में ये भी आ रहा था कि जो पैलिएटिव केयर के फिजिशियन होते हैं जैसे कि आप हैं, वो और जनरल डॉक्टर दोनों में क्या फ़र्क है? ऐसे मरीज़ के साथ दोनों आप अलग क्या करते हैं जो जनरल डॉक्टर से अलग होता है?
जैसे मैंने आपको बताया कि सर गंगाराम में आ, हमें पाँच साल हो गए, डॉक्टर जयश्री सूद हमारी विभागाध्यक्ष हैं, उन्होंने स्टार्ट कराया।
जी। जी।
तो हमारी एक यूनिट है, एक टीम है, इसमें अलग अलग डॉक्टर्स काम करते हैं, नर्सेज हैं, काउंसलर्स हैं।
हम्म
उससे फ़ायदा ये मिला कि जो प्राइमरी फिजिशियन है उसके पास इतना समय नहीं होता कि पेशेंट से इतनी बात कर सके और उसके साथ इतनी सारी चीज़ों का ध्यान रख सके।
हम्म हम्म
तो जब पैलिएटिव केयर टीम यूनिट जाती है तो उनकी एक एक चीज़ की requirement to listen the patient, patient को आधा घंटा सुनना, उनकी काउंसलिंग करना, उनके दर्द का निवारण करना, उनकी छोटी छोटी समस्याओं को समझना, परिवार के साथ समय बिताना, परिवार को फाइनेंशियली काउंसलिंग करना, समझाना, तो ये सब चीज़ें एक्स्ट्रा लेयर ऑफ कंफर्ट है पैलिएटिव केयर, जो कि प्राइमरी फिजिशियन नहीं कर पाता और वो उसके लिए ट्रेन भी नहीं होता।
hmm हम्म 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 बहुत बहुत अच्छी बात कही Dr. Naresh आपने। जैसा कि मुझे समझ में आ रहा है कि एक लाइन जैसे कहते हैं हम लोग कि ज़िंदगी के साथ भी ज़िंदगी के बाद भी, ऐसा केयर ये लोग प्रोवाइड करते हैं। और अभी लेते हैं छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद फिर वापस हाजिर होंगे, चर्चा जारी रहेगी। Dr. Naresh हमारे साथ बने हुए हैं प्रशामक देखभाल पर।
विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के प्रति लोगों की रुचि जगाने के उद्देश्य से साल 2019 में India Science चैनल की शुरुआत की गई। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा शुरू किया गया इंटरनेट आधारित ये विज्ञान वेब चैनल विभाग के स्वायत्त संस्थान विज्ञान प्रसार द्वारा संचालित किया जा रहा है। इस चैनल पर विज्ञान पर आधारित डॉक्यूमेंट्रीज, ताज़ा विषयों पर स्टूडियो चर्चा, साक्षात्कार और हर आयु वर्ग को आकर्षित करने वाली विज्ञान लघु फिल्में और साप्ताहिक कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। सोशल मीडिया और इंटरनेट की पहुंच आज हर जगह हर व्यक्ति तक है। ऐसे में देश में वैज्ञानिक चेतना के प्रसार के लिए ये माध्यम सबसे उपयुक्त कहा जा सकता है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हमारी परिचर्चा जारी है प्रशामक देखभाल पर और आज हमारे साथ जुड़े हैं Dr. Naresh Dua. सर, ये जो लाइलाज बीमारी रोगियों के जीवन को लंबा खींचने की कोशिश में रोगी के परिजनों पर आर्थिक बोझ बढ़ता ही है, आप कैसे देखते हैं इसको? क्या वाकई ये किफ़ायती सॉल्यूशन है जो प्रशामक देखभाल है और मानवीय सॉल्यूशन भी है?
आपने बड़ा अच्छा लास्ट पॉइंट बोला, मानवीय देखभाल।
जी।
प्रशामक देखभाल में आप हेल्थ केयर बर्डन बढ़ा रहे हैं।
हम्म हम्म।
मरीज चाहता है कि वो अपने घर पर रहे आखिरी सांस तक और थोड़ा कंफर्ट उसको घर पर होता है, लेकिन आप उनको हॉस्पिटल में एडमिट करके एक तो हेल्थ केयर बर्डन बढ़ाते हैं और एक्सपेंडिचर तो बढ़ता ही बढ़ता है।
जी। हम्म हम्म जी।
जो लोग इंश्योरेंस से हैं उनको तो ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता, लेकिन जो लोग अपनी पॉकेट से पे कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत मुश्किल है।
जी।
हमारा हमेशा उद्देश्य रहता है कि पेशेंट की जो अपनी इच्छा थी, जो उसने अपने बीमार के लिए, बीमारी के आखिरी अंतिम चरण में जाने से पहले लिखी थी, हम उसको सम्मान करें।
हम्म हम्म। जी।
इसलिए हम पेशेंट से पहले ही पूछ लेते हैं कि पेशेंट का क्या ओपिनियन है अपने बारे में, जब वो बहुत ज़्यादा बीमार होगा चरम सीमा पे।
हम्म। हम्म
और हम कोशिश करते हैं कि परिवार को यही समझाएं कि जैसे मरीज़ की अपनी इच्छा थी उसी तरीके से रहा जाए।
हम्म।
जैसे मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा, एक ब्रेन कैंसर का पेशेंट हमारे हॉस्पिटल में एडमिट हुआ और उनका काफ़ी बड़ा ऑपरेशन हुआ और उनका ब्रेन ट्यूमर बहुत ख़तरनाक तरीके से था।
जी। हम्म हम्म जी।
तो परिवार की इच्छा थी कि वो घर जाएं आखिरी टाइम पे, उनका ब्लड प्रेशर नीचे गिर रहा था, तो हमने सारी सुविधाएं उनके घर पर अरेंज करी और उन्होंने अपनी अंतिम सांस घर पे आराम से वहीं पर ली।
हम्म हम्म हम्म
तो हमारा उद्देश्य ये रहता है कि आप अपने घर तक पहुँचे और जिन शर्तों पे आपने अपना डिसाइड किया था, निर्णय लिया था, परिवार को भी हम उसी तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं ताकि परिवार भी उस चीज़ों को समझे और सम्मान करे।
हम्म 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 जी।
डॉक्टर साहब, आपने जैसे इच्छा की बार बार बात की, ऐसा कभी अगर कोई इच्छा मृत्यु की इतनी चर्चा हो रही है जिसे यूथनेसिया कहते हैं, ऐसा कोई केस आया है? और ऐसा अगर केस आए तो उसका क्या उपाय होता है? क्या इच्छा मृत्यु का उपाय सॉल्यूशन है?
भारतीय सरकार के अभी निर्देशानुसार या अभी जो सर्वोत्तम न्यायालय में एक केस अभी आया था बॉम्बे की सिस्टर की डेथ का, नर्स का, तो अभी हमारा यूथनेसिया का कोई कंसेप्ट नहीं इच्छा मृत्यु का।
जी। जी। हम्म। नर्स, जी जी। हम्म।
हमारा कंसेप्ट ये है कि हम पेशेंट और उसकी फैमिली के आग्रह पर एक्टिव ट्रीटमेंट को कम कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जो आ, हम पेशेंट का बहुत ज़्यादा चढ़ मढ़ के इलाज कर रहे हैं उसको थोड़ा कम कर सकते हैं, ताकि पेशेंट को जैसे कि वेंटिलेटर पे नहीं डालना।
हम्म। हम्म।
जैसे फैमिली की इच्छा है कि पेशेंट को कैंसर की आखिरी स्टेज है किसी भी कैंसर की वजह से, और पेशेंट की फैमिली चाहती है कि मेरा मरीज़ वेंटिलेटर पे ना जाए, आईसीयू में ना जाए, तो हम उनको उनके कमरे में ही उनके हिसाब से प्रशामक देखभाल करते हैं और उनको डाइंग विद डिग्निटी, इच्छा तो नहीं, एक सम्मानजनक गरिमामय तरीके से पेन फ्री डेथ, मतलब कि बिना दर्द के मृत्यु का हमेशा हमेशा प्रावधान रखते हैं।
हम्म। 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 गरिमामय तरीके से। जी। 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 डॉक्टर साहब, ये भी जानना चाहूँगा कि ये जो इतना बड़ा कंसेप्ट है, ये जो धारणा है प्रशामक देखभाल की, पैलिएटिव केयर की, इसमें क्या-क्या चुनौतियाँ बेसिकली आप लोगों को, आप सबके सामने होती हैं?
चुनौती तो सबसे बड़ी बात अभी तो जो विचारधारा है, जो एक संज्ञान है इस विषय के बारे में, अभी तो हमारे चिकित्सक, नर्सेज, डॉक्टर्स, हमारी फ्रेटर्निटी अभी वो उनको खुद को ही नहीं पता।
जी। जी।
अभी तो हमने एमबीबीएस के लेवल और एमडी के लेवल पे स्टार्ट करे हैं।
हम्म।
एक सेगमेंट स्टार्ट किया एमबीबीएस पर और एमडी में दो सेगमेंट, दो लेक्चर स्टार्ट किए, चैप्टर्स।
चैप्टर पढ़ाया जाता है इसमें? जी।
तो अभी हम अपने समाज को, चिकित्सक समाज को ही पहले अवेयर कर लें। साथ साथ हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम विश्व इतने पिछड़े हुए हैं, हमने साथ साथ बाकी वॉलंटियर्स का भी काम स्टार्ट किया हुआ है, ताकि हम पूरे समाज को भी उतना ही प्रतिबद्ध कर रहे हैं कि एक आप सहयोग दीजिए और प्रशामक देखभाल में आगे बढ़िए।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
एक समाज सेवा है, इसमें हम हर एक की हेल्प कर सकते हैं।
हम्म। बहुत अच्छी बात डॉक्टर साहब, आपकी बातों को जो भी सुन रहे होंगे वो स्वयं जागरूक होंगे। अब मैं कुल मिलाकर के आपका क्या विज़न है, क्या रोड मैप है अपने देश में, अभी क्या स्थिति है प्रशामक देखभाल की और आगे आप क्या देख रहे हैं, क्या रोड मैप होना चाहिए आपके हिसाब से?
अभी तो भारत हमारा बहुत पीछे है पूरे वर्ल्ड में, 67 नंबर पे out of 80 we can say this thing. हमारा एक परसेंट से कम लोगों को प्रशामक देखभाल मिल पा रही है जिनको रिक्वायर, जिनको ज़रूरत है, एक परसेंट से भी कम।
एक परसेंट से भी कम,
सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा तीन परसेंट जो मिलती है वो केरल में है।
बहुत कम है डॉक्टर साहब। जी। इसके पीछे कोई खास कोई व्यक्ति का नाम लेना चाहेंगे जिनकी वजह से केरल में?
दो प्रोफेसर डॉक्टर राजगोपाल, उनकी जो father of Indian palliative care हैं, उनके परिश्रम से सारा कुछ हुआ है वहाँ पर।
जी। जी। जी।
अभी रोड मैप में अभी तो बहुत आगे जाना है और 2050 तक हमारे पास जो 60 साल से ऊपर की जो अवस्था है बहुत सारे लोग होंगे, one in five and some data says one in three, so वो Sensex we are not knowing.
हम्म। जी। हम्म। hmm. hmm. हम्म।
तो जब प्रौढ़ शिक्षा, प्रौढ़ ये उम्र होगी तो फिर कैंसर की अवस्था भी बढ़ सकती है।
हम्म।
तो हमें आने वाले समय में प्रशामक देखभाल की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है, लेकिन अभी हम जब आगे बढ़ेंगे तभी आने वाली पीढ़ी को तैयार कर पाएंगे for volunteer, for doctors, for nurses and all the palliative care physicians.
हम्म। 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 तो आने वाले टाइम में आप देख रहे हैं कि काफ़ी संभावनाएं हैं पैलिएटिव केयर यूनिट को आगे बढ़ाने का।
ये एक समाज सेवा का काम है, इसमें लोग जुड़ रहे हैं और हम लोगों का धन्यवाद देना चाहते हैं कि वो मरीजों की सेवा करने के लिए तैयार हैं और हमारा प्रयास यही है कि सब लोग जुड़ें और मरीजों की देखभाल करें और उनको जो दवाइयाँ हमारी वेस्ट हो जा रही हैं और जो पेन की, जैसे ओपियोइड का इंडिया सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, जो कि मॉर्फिन एक टैबलेट होती है।
हम्म। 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 जी जी।
अभी तो हम अपने डॉक्टर्स को भी ट्रेन कर रहे हैं, उनके अंदर इतना मिथ है कि कि जब मॉर्फिन स्टार्ट होती है तो मरीज मरने वाला हो जाता है, ऐसा एक माना जाता है।
कि नहीं दिया जाना चाहिए अपने। हम्म। हम्म।
ये सब भ्रांतियां हैं।
हम्म।
तो अभी हम भ्रांतियों को दूर करने के लिए कभी आपके साथ दोबारा चर्चा करेंगे और तभी हम डिसाइड कर सकते हैं कि क्या-क्या हमारे साथ प्रॉब्लम्स हैं।
जी बिल्कुल जी। क्या क्या भ्रांतियां हैं डॉक्टर साहब वैसे? एक तो ये है कि मॉर्फिन का उपयोग करें ना करें।
फैमिली, परिवार सोचता है कि मॉर्फिन स्टार्ट हो गई तो मरीज हमारा आखिरी अवस्था में है, हमारा मरीज मर जाएगा इस मॉर्फिन के साथ में।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
दूसरा, इसको लेने से नींद बहुत ज़्यादा आती है और मरीज इस नींद में ही प्रॉब्लम में आ सकता है।
अच्छा अच्छा।
बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं।
जी आ,
इवन डॉक्टर्स को भी लगता है कि इससे आपका सांस लेने की गति कम हो सकती है और इसमें रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो सकता है। इस तरीके की कई सारी मनगढ़ंत कहानियाँ हैं जो कि हमें अभी अपने ट्रेनिंग से, जानकारी से, लेक्चर से सब लोगों को ट्रेन करना है।
जी। जी। डॉक्टर साहब, एक जो बात मेरे मन में आ रही थी वो ये कि ऐसे पेशेंट जिनको मालूम है कि अब मेरी बीमारी ला इलाज स्तर पर पहुंच चुकी है, उनको छोटी छोटी खुशियां आप कैसे देते हैं as a pain and palliative care physician? और दूसरा ये भी सवाल था कि हमारे समाज में आज भी मृत्यु का बहुत बड़ा भय रहता है। इस मृत्यु को जैसे हम लोग सुनते आए हैं कि नैनन छिंदंती शस्त्राणि नैनन दहति पावकः, आत्मा तो कभी मरती नहीं है, कभी उसको आ, कुछ नहीं, वो ऐसे रहती है, वो कॉन्शसनेस है। तो मृत्यु के बारे में भी हम डिस्कस नहीं करना चाहते। एज ए डॉक्टर आप उसको कैसे देखते हैं?
हाँ, आपने बड़े अच्छे प्रश्न पूछे।
जहाँ तक पैलिएटिव केयर यूनिट का प्रश्न है, गंगाराम हॉस्पिटल, सर गंगाराम हॉस्पिटल में हमारा एक अच्छी विचारधारा ये है कि जो भी मरीज मृत्यु सैया के नज़दीक होता है और we can say end of life issues concern होते हैं, तो इतने जितने भी मरीज होते हैं उनका जिनका बर्थडे है, वी सेलिब्रेट देयर, उनकी एनिवर्सरी है, जो भी छोटे छोटे फंक्शंस होते हैं तो we provide them all the facility.
जी। हम्म। अच्छा। हम्म।
उनकी फैमिली आती है, डॉक्टर्स एंड आवर टीम।
वाह।
और जहाँ तक मृत्यु की बात है, आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा।
हम्म।
प्रशामक देख रेख में एक सबसे बड़ा प्रिंसिपल ही यही है पैलिएटिव केयर का, the death is a part of the life, you have to affirm as a normal process.
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये डॉक्टरों के साथ भी चिंतन में थोड़ी सी परेशानी है कि हम मृत्यु को डिस्कस नहीं करते, मृत्यु का विचार बनाते ही नहीं, ना उनसे कोई सवाल जवाब करते हैं पेशेंट से, ना उनकी फैमिली से।
हम्म। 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 हम्म।
ये प्रश्न बहुत ज़रूरी है हमें।
जी।
Plan the death, you have to discuss the death and you have to ask what the way the patient want, their priorities.
hmm. hmm. जी।
मरीज बताएगा कि उसकी क्या भावना है आखिर के क्षणों के लिए, किस अवस्था में किस तरीके से मरीज यहाँ से गमन करना चाहता है इस सांसारिक दुनिया से।
हम्म। जी। जी।
तो ये बहुत अच्छी बात है।
हम्म। हम्म। हम्म।
डॉक्टर्स मृत्यु को अपना पर्सनल फेलियर मानते हैं और हमेशा बचते हैं मृत्यु को डिस्कस करने से।
हम्म। हम्म।
तो हमें परिवार और मरीज के साथ जितना जल्दी हो सके उस कंसेप्ट को समझाना चाहिए और डिस्कस करना चाहिए।
जी। जी। Dr. Naresh, लाइलाज बीमारी में जो पेशेंट का केयर होता है और जो पैलिएटिव केयर का कॉन्सेप्ट है उस पर पूरी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।
धन्यवाद।
Vigyan Ki Baat कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ। तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखिए और हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।